श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 9 फरवरी को मौनी अमावस्या का बहुत ही प्यारा सा दिन है। जो स्नान दान होता है ना, उसमें सबसे बड़ा दिन माना जाता है मौनी अमावस्या का। और अगर आपकी फैमिली में, परिवार में लोगों को दुख, दर्द, कष्ट बहुत ज़्यादा है तो आटे की गोलियों का एक छोटा सा उपाय करिएगा, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। ठीक है, कहाँ पे करना है, कैसे करना है, इस पूरे उपाय को बहुत ही विस्तार से। लेकिन आपको बता दूं, इस वीडियो में कोई उपाय करना ना करना, लेकिन चार उपाय की बात करेंगे तो जो चौथा उपाय होगा वो जरूर सुनना और जरूर करना। ठीक है, चलो सबसे पहले हम लोग अपने पहले उपाय की बात करने जा रहे हैं। यहाँ पे देखो आटे की छोटी-छोटी गोलियां हैं। ठीक है, आपको यहाँ पे गेहूं के आटे को लेना है और उसकी बहुत, यहाँ पे तो मैंने बहुत बड़ा-बड़ा दिखाया है इसलिए ताकि आपको समझ में आए। आपको इतना बड़ा नहीं लेना है, बहुत ही छोटा-छोटा आटे की गोलियां लेनी है, बहुत सारी, 7 ले लो, 8 ले लो, 80 ले लो, 90 ले लो, जितना ज़्यादा बना सकते हो छोटा-छोटा, है ना। अब इससे क्या फ़ायदा होगा, देखो अगर आपकी फैमिली में ना बहुत ज़्यादा परेशानियां रहती हैं तो वो कहीं ना कहीं दोष होता है पितृदोष का। हमें समझ नहीं आता कि वो पितृदोष से हम छुटकारा पाएं कैसे। तो आपको पता है कि पितरों के रूप में पृथ्वी पर भी और जल में दोनों जगहों पे कोई ना कोई घूमता है। जैसे पृथ्वी पे गौ माता है, कौवा है, कुत्ता है, ये सब कैसे माने जाते हैं, इनको हम कुछ देते हैं तो सीधा हमारे पितरों को मिलता है और पितर हमारे खुश होते हैं। बट इस उपाय के लिए आपको जाना होगा किसी भी नदी, तालाब, सरोवर, कुआं, बावड़ी में, जिस जगह पे मछलियां हो, चाहे छोटी हो बड़ी हो, है ना, वहां पे जाना शाम के टाइम पे प्रदोष काल में, और एक एक छोटी छोटी गोलियां जो होंगी वो आपको पितरों का ध्यान करते हुए जो भी आपके कष्ट हैं उनका स्मरण करेंगे। जब आप मछलियों को दाना डालेंगे, मछलियों को आटा खिलाएंगे, तो आपका जो मुख होना चाहिए वो साउथ डायरेक्शन यानी कि दक्षिण दिशा, क्योंकि अमावस्या का जो दिन होता है ना वो ऐसा माना जाता है कि ये हमारे पितरों के लिए है। तो इस उपाय को आपको पितृदोष को दूर करने के लिए करना है। सिर्फ एक बार इस उपाय को करके देख लीजिए, चाहे वो कितनी भी पुरानी आपके घर में कष्ट, बहुत ज़्यादा परेशानियां बढ़ती चली जा रही हैं, वो सारी समस्याएं खत्म होंगी, क्योंकि इससे जो हमारे पितृ होंगे ना वो तृप्त होंगे, खुश होंगे। और अगर पितृ खुश हो गए तो आपकी लाइफ के सारे कष्ट खत्म होंगे, चाहे वो धन को लेके हो, मनोकामना को लेके हो, बीमारी को लेके हो, सारे दुख खत्म होंगे। ठीक है, करिएगा ज़रूर। तो यहाँ पे हम लोगों ने आटे की गोलियों की बात कर ली है जो कि अमावस्या तिथि पे करनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि सबसे फेमस, बहुत ही प्रसिद्ध उपाय है। ये उपाय हर बार गुरुजी अमावस्या का जब भी उपाय बताते हैं ये बात कहते हैं। ठीक है, देखो अगर ये उपाय आप करोगे तो आप अगर कोई भी व्रत करके हार गए हो और आपकी फिर भी इच्छा पूरी नहीं हो रही है तो इस उपाय को ज़रूर करिएगा अमावस्या तिथि पे, है ना। देखो इसमें दो नियम फॉलो होंगे। पहला नियम तो ये है कि आपको लेना होगा पीपल का पत्ता, है ना। पीपल के पत्ते दो तरीके के होते हैं, एक बहुत ही पुराना सा टाइट टाइट हो जाता है तो टाइट पत्ता नहीं लेना है, एक जो नया पत्ता निकलता है कोमल वाला वही पत्ता लेना। एक पीपल का पत्ता लेना, पीपल के पत्ते को लेके पहुंच जाएंगे वट वृक्ष के नीचे। कहां पे? बरगद पेड़ के नीचे, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी चले जाओ, ठीक है, वहां पर पहुंचेंगे और पीपल के पत्ते को वट वृक्ष के नीचे रखेंगे। और पीपल के पत्ते की जो डंडी होनी चाहिए वो आपकी तरफ होगी और जो पत्ती का मुख होगा वो पेड़ की तरफ होना चाहिए, जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा है। इसी तरीके से रखेंगे। अब आपको क्या करना है, पीपल के पत्ते पर वट वृक्ष के मिट्टी से एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण आप सबको करना होगा। क्या करोगे? एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण हम सभी को करना है। पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना, वहीं के मिट्टी से जो भी पूजन पाठ अर्चना आपको करनी हो सब कुछ चढ़ा देना। काला तिल जरूर समर्पित करना, अपनी जो भी मनोकामना हो, जो भी विशेष हो, वटकेश्वर महादेव के नाम से सब कुछ समर्पित करने के बाद में काला तिल एक चुटकी वटकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करना। समर्पित करने के बाद में इस पूरे पीपल के पत्ते को उठाएंगे और उसी वट वृक्ष के नीचे आपको विसर्जन कर देना है, चाहे किसी भी बाल्टी में डाल के या फिर पानी से कैसे भी करके विसर्जन कर देना। जो भी व्यक्ति अमावस्या तिथि पे वट वृक्ष के नीचे पीपल के पत्ते के ऊपर पार्थिव शिवलिंग बना करके पूजन कर लेता है, उसकी सारी मनोकामनाएं पूरी जरूर होती हैं, ठीक है, करिएगा जरूर। तो यहाँ पे हम लोगों ने बहुत ही छोटे छोटे दो उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, और ये जो तीसरा उपाय है वो आपको करना होगा काले तिल से। लेकिन कैसे करना है, क्या-क्या बोलना होगा, उससे पहले जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, और जितने भी भाई बहन मेरी इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। अब देखो ये उपाय बहुत ही छोटा सा है, अमावस्या का दिन है तो काले तिल का उपाय हमें करना ही करना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले समझते हैं अगर ये उपाय आप करने जाते हो तो फ़ायदे क्या होंगे। पहला फ़ायदा तो ये होगा कि अगर कोई भी इंसान आपके घर में बीमार पड़ा हुआ है, उसकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है, तो इस उपाय को करेंगे। दूसरा, अगर कोई भी इंसान आपके घर में क्रोध करता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा है, तो इस उपाय को करिएगा, ठीक है। समझेंगे। यहाँ पे देखो काला तिल दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे लेना होगा एक चुटकी काला तिल, इससे ज़्यादा मत लेना। काला तिल के साथ आपको लेना होगा दूर्वा, मात्र आपको एक दूर्वा लेनी है, लेकिन दूर्वा को लेने का तरीका यहाँ पे चेंज होता है। कैसे, मैं समझाता हूँ। जैसे मान लेते हैं कि ये दूर्वा की डंडी है, ठीक है, मान लिया। अब आपको क्या करना है, इसी दूर्वा की डंडी में हमें तीन गांठ वाली दूर्वा चाहिए। जैसे इसमें ऐसे गांठ पड़ी होती है दूर्वा में, ठीक है, और इसी गांठ से होती हुई दो दो तीन तीन पत्तियां निकली हुई होती हैं। अगर मान लेते हैं किसी दूर्वा में ज़्यादा गांठ है तो आप तोड़ करके तीन गांठ वाली दूर्वा बना लेना, ठीक है। तीन गांठ वाली मात्र एक दूर्वा लेंगे, एक चुटकी काला तिल, एक तांबे का लोटा, जिसमें जल भरेंगे अपने घर से और पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। सुबह, दोपहर, शाम, रात कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं, बस वो दिन होना चाहिए अमावस्या का, है ना। समझिएगा, यहाँ पे नाम हमें अलग बोलना होगा। सबसे पहला काम करेंगे, जो आपके पास में एक चुटकी काला तिल है, उस एक चुटकी काले तिल को अघोरेश्वर महादेव, अघोर क्या, अघोरेश्वर महादेव के नाम से एक चुटकी काला तिल समर्पित करेंगे। जो एक दूर्वा आपके पास में है वह माता अशोक सुंदरी के स्थान पे तीन गांठ वाली दूर्वा समर्पित करेंगे। और फिर एक लोटा जल आपको इसी काले तिल के ऊपर, जो भी इंसान आपके घर में क्रोध करता है, गुस्सा करता है, बीमार रहता है, उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके समर्पित कर देना। जीवन की सारी तकलीफें खत्म होंगी, क्रोध, बीमारी तो कहाँ जाएंगी आपको खुद भी पता नहीं चलेगा। स्पेशल उपाय है, प्यारा सा दिन है, आप सभी को इस मौनी अमावस्या पे सभी लोगों को यह उपाय ज़रूर करना है, ठीक है। आगे बढ़ें तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की बात कर ली है, बहुत ही छोटे थे। अब मैंने आपसे कहा था कि इस पूरी वीडियो में हम लोग चार उपाय की बात करेंगे और आप सभी कोई उपाय करना मत करना, बट ये चौथा उपाय आप सबको करना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यह उपाय अगर आपने कर लिया तो आपको कोई और उपाय करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और पितृदोष की जितनी भी समस्याएं होंगी वो खत्म होंगी। पितृदोष खत्म हुआ तो धन की प्रॉब्लम खत्म, बीमारी खत्म, मनोकामना पूरी होगी, जितने कष्ट होंगे ना वो सब खत्म होंगे। समझो कैसे। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है, इस उपाय को चाहे तो घर पे करो, मंदिर में, कहीं पे भी करो। एक बेलपत्र लेना, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी, इसके अलावा कुछ लेना ही नहीं है। एक बेलपत्र के साथ तांबे के लोटे में जल भर लो, ठीक है, जल भर लिया और इन दोनों चीज़ों को लेके पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। जो चीज़ें समझाने वाली है ना उसमें थोड़ा टाइम लूंगा, लेकिन समझ में आना चाहिए। देखो, जब आप महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाते हैं तो जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरता है, गिरता है ना। तो आपने देखा होगा जिस जगह पे जल नीचे गिरता है, क्या आपको पता है कि यह जगह किसकी होती है? यह पितृ देवता आर्यमा का स्थान है। किसका है? पितृ देवता आर्यमा का ये स्थान होता है, जिस जगह पे हम महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाते हैं और वो जल जलाधारी से होता हुआ जमीन पे गिरता है, वो स्थान पितृ देवता आर्यमा का है। मानते हो? अब आपको क्या करना है, जिस जगह पे जल नीचे गिरता है उसी जगह पे जल चढ़ाने से पहले एक आपको बेलपत्र यहाँ पे समर्पित कर देनी है पितृ देवता अर्यमा के नाम से। किसके नाम से? पितृ देवता अर्यमा के नाम से एक बेलपत्र समर्पित करेंगे। जो एक लोटा जल अपने घर से लेके आए हो वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते। और ये जल जब इसी बेलपत्र के ऊपर गिरेगा तो आपके जीवन से जो पितृ दोष की समस्याएं होंगी वो खत्म होंगी। देखो कितना आसान, सबसे आसान उपाय है।
मौनी अमावस्या का इससे सुंदर, इससे आसान उपाय पितृदोष को ख़त्म करने का नहीं हो सकता। तो आप सभी लोगों को ज़रूर से ज़रूर इस उपाय को करना होगा। कोशिश की है मैंने आप सभी को बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यार से समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। कुछ पूछना रहा करे, नहीं समझ में आए तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें, या फिर आप लोगों में से किसी को भी मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, वीडियो कॉल पे बातें करनी है तो नीचे ज्वाइन का बटन है, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम फेसबुक पे फॉलो करो thenaturalplanet 108 सर्च करके। और हाँ, जितने भी भाई बहन इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पे आ गए, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।